चौपया वाहन से लाखों का माल चुराने वाले सराइद गुनेगारों को शहर पुलिस ने गिरफ्तार किया। चौपया वाहन में रखे एक लाख एक्यानबी हजार रुपय की राशी गायप करने वाले आंतर राजिये दो चौडों को गिरफ्तार किया गया है। फायदा उठाते देवधनम नागया पिलय या दवलू शाम बानाला दोनों ही दुपया सवार वहां आये और चौपया वाहन से लाखों रुपय की राशी लेकर फ्रार हुवे। चंद्रपूर यवतमाल बर्धा में चोरी करने की कभूली दी। जिसे यवतमाल पुलिस ने दोनों ही चोरों को शहर पुलिस के हिरासत में दिया। चंद्रपूर शहर पुलिस ने दोनों ही चोरों को हिरासत में लेकर जाज शुरू की है। पुलिस ने रिक्षक बहादूरे ने इस समन जानकारी देती हुए। बताय के इन आरोपयों को यवतमाल डिस्ट्रिक में पकड़ा गया था। फूश्दाश करने पर पता चला कि यहाँ छे लोगों की ग्यांग है और उन्होंने कई चीलों में इसी तरह की चोरिया की है। यहाँ लोग एक लॉज में रहकर बैंक तथा पेट्रोल पम के आसपास रहकर इस तरीके की चोरी करते हैं। पेट्रोल पम के मालिक खुबरा गड़े यहाँ अपने पेट्रोल पम की कैश एक लाग पंचान बेजा कार में रखके यह कैश जो है बैंक में भरने के लिए जाने की तहरी में थे। उतने में दो मोटर साइकल सवार आये और उन्होंने वो कार में से बैग उठा के भाग गए। उसको जब हमने जाच किया तो CCTV फूटेज में उनके छेरे हमको नजर आये। उसके उपर से हमने काफी छानबिन की, छानबिन करते करते हमें ऐसा पता चला कि इन आरोपियों को यहतमाल डिस्टिक में पकड़ा गया है। वहाँ से उनको लेके आये, लेके आने के बाद में उनसे जब कुश्टच की तो पता चला कि यह छह लोगों की गैंग है और इनोंने तकरीबन वरधा, अमरावती, यहतमाल, वरोरा, ऐसे कई जगों पे इसी तरीके की रॉबरी या चूरिया की है। यह मुलता नेलोर जो है आंदरप्रदेश में वहाँ के रहिवासी है और यह तकरीबन छे लोग जो है एक लाज में रुपते हैं और वाई से बैंक या इसको आजवाज़ों में गूमके यह अपना जो आदमें उसको ट्रैक करते हैं उस पे से और उसके बाद में उसके पा करेंगे उस हिसाब से जो भी आगे का निश्पन होगा आपको फिर से बताये जाएगा